भारती सेना के लिए विक्सित AI आधारित Autonomous Multi-Wipon Engagement System को जम्मू में North Tech संगोश्थी में प्रदर्शित किया गया ARC Ventures के R&D Engineer आरियन सिंग कहते हैं कि इसकी पेलोड शमता 12 किलोग्राम है थर्मल कैमरे रडार जैसे कई पेलोड इसमें सनलगन किये जा सकते हैं इसमें एक फाइरिंग प्लाटफॉर्म भी लिया जा सकता है LTE और Wi-Fi बैंड दोनों का प्योग किया गया है चोटी दूरी के लिए Wi-Fi इस्तमाल किया जा सकता है LTE का इस्तमाल 10 किलोमेटर तक की दूरी के लिए किया जा सकता है इसका इस्तमाल किसी भी इलाके में किया जा सकता है तो खुल मिलाकर भारते सेना का हत्यार अब और जादा हाई-टेक होने वाला है लेटिनेंट करनल महिर कहते हैं इसे तीन हिस्सों में बाटा गया है पहला है हतियार प्लाटफॉर्म इस प्लाटफॉर्म पर LMG राइफल और कार्बाइन जैसे कई तरीके के हतियार लगाए जा सकते हैं दूसरा है AI आधारित लाप्टॉप और तीसरा है कंट्रोल बॉक्स इसके मूल रूप से दो मोड हैं स्वायत और मैनूल स्वायत मोड में यानि आटोमेटिक मोड में ये ड्रोन का खुद पता लगा सकता है और उसे ट्रैक करता है जिससे ऑपरेटर को लक्ष यानि टार्गि को निशाना बना सकती है उनका कहना है कि इन्हें लक्ष अभ्यास के लिए नहीं खरीदा गया है बलके इन्हें अभियान के दौरान इस्तमाल किया जाएगा सीडियस कहते हैं कि मैं चाहता हूं कि आप इस प्रदर्शनी को और खरीब से देखें आपको यहां ऐसी प्रणाल ओर अन्य आधुनिक टक्णिकों से लैस हत्यार और विकल दिये गए हैं आपको बता दे जो विकल सेना को दी गई है उसमें आर्टिफीशल इंचलिजन्स से लेकर कई आधुनिक तक्णिकों का इस्तमाल किया गया है जवानों की सुरक्षा के लिए जो हेल्मेट दिये गए हैं वो भी तकनीकों से लेस हैं भारतियों सेना को अन्मैंट ड्राउंड वीकल के साथ साथ आधुनिक तकनीकों से लेस बंदू के वीकल और हेलमेट समित कई चीज़े दी गई हैं इसे बनाने वाली कंपनी के चेर्मैन ने कई जानकार दिया दी वीडियो डेस्क अमरुजाल अब आपके टीवी पर भी अपने स्मार टीवी पर यूट्यूब पर सर्च करें आमरुजाला चैनल सब्सक्राइब करें और देखें ताजा खबरें वो भी HD क्वालिटी में और हाँ बैल आइकन दमाना ना भूले ताकि हर खबर हो आपके घर आमरुजाला निश्पक्ष निर्भी निरंदा